स्वागत है आपका और सीधे रुख करते हैं Lok Sabha, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँच चुके हैं। अब से कुछ ही देर में शुरू होने जा रहा है और शुरू हो चुका है सत्र। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुस्कुराते हुए अपने चेयर पर बैठ चुके हैं। सभी सांसदों को शपथ दिलाई जाएगी। प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति हो चुकी है। तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं सीधे, जहाँ पर प्रधानमंत्री 18वीं Lok Sabha के पहले सत्र के पहले दिन पीएम के बगल में राजनाथ सिंह बैठे, उनके बगल में गृह मंत्री अमित शाह और अमित शाह के बगल में नितिन गडकरी। और आप उनसे पीछे देखिए जेपी नड्डा पहुँच गए हैं, तो उनके लिए सीट जो है उनकी निर्धारित, वहाँ पर वो बैठ गए हैं। किरण रिजिजू वो भी वहाँ पर बैठे हैं, अश्विनी वैष्णव नजर आ रहे हैं, प्रहलाद जोशी नजर आ रहे हैं, धर्मेंद्र प्रधान नजर आ रहे हैं। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। नई Lok Sabha है, नई संसद है और नई संसद में नई Lok Sabha का पहला सत्र का पहला दिन। ये तस्वीर ऐतिहासिक है और सुनहरे अक्षरों में भारतीय संसदीय इतिहास में ये दर्ज होंगी, क्योंकि तीसरी बार प्रधानमंत्री लगातार बने हैं मोदी और तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद आज सत्र का जब आगाज होने जा रहा है, सांसद वहाँ पर शपथ लेंगे तो तस्वीर भी खास होगी। इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी ने मीडिया को संबोधित करते हुए इस सत्र के बारे में तमाम बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि 18वीं Lok Sabha, 18 अंक बेहद खास होता है और हमारे देश में 18 का मतलब होता है वयस्क हो जाना, ये नंबर है। और अब कुछ ही देर में प्रोटेम स्पीकर नजर आएँगे आपको। प्रोटेम स्पीकर आ चुके हैं भर्तृहरि महताब, जो कि अब शपथ भी दिलाएँगे। तो पहला सत्र का पहला दिन प्रोटेम स्पीकर की निगरानी में ही होता है। जब तक Lok Sabha का अध्यक्ष चुना नहीं जाएगा तब तक यही सत्र को संभालेंगे। और अब सत्र की कार्रवाई शुरू हो रही है। तो राष्ट्रगान के साथ विधिवत 18वीं Lok Sabha का पहले सत्र का आगाज हो गया है। शिवराज सिंह चौहान आपको नजर आ रहे होंगे, जो दूसरी रो में पहली ही सीट पर बैठे, उनके साथ में हरियाणा के पूर्व सीएम और वर्तमान में केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर मौजूद हैं। क्या कह रहे हैं प्रोटेम स्पीकर, सुनाइए जरा आवाज।
Occasion. A new Lok Sabha vested with great and onerous responsibilities for ensuring the welfare of the entire country and our people has been elected under the Constitution.
Considering the solemnity of this occasion, and as is customary, we may all stand in silence for a short while before we begin our proceedings.
तो आप सुन रहे थे और अब प्रोटेम स्पीकर खड़े हो चुके हैं, सभी सदस्य इस वक्त खड़े हैं।
Om Shanti.
तो जितने सदस्य दिवंगत हुए उनको लेकर भी यहां पर श्रद्धांजलि दी गई है।
I congratulate all the members who have been elected to the 18th Lok Sabha.
और 18वीं लोकसभा का पहला सत्र जिसका आगाज हो गया, तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं संसद भवन से।
It gives me great pleasure to welcome all the members.
संसद भवन के अंदर ये आप देखेंगे ऐतिहासिक ये क्षण है।
I'm sure you will all help the chair in maintaining the high tradition of this house and thereby strengthening the edifice and the roots of our democratic polity.
और खास बात यह है कि आज नई सरकार का पहला सत्र का पहला दिन। दूसरी तस्वीर आप देखिए, इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन भी लगातार जारी है। मल्लिकार्जुन खड़गे आपको नजर आ रहे हैं, सोनिया गांधी आपको नजर आ रही हैं, साथ ही साथ दूसरे और विपक्षी दलों के सांसद जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हाथ में संविधान की किताब है।
I wish you all success in your endeavor. Now I would request the Secretary General to lay on the table a list, Hindi and English version, containing the names of the members elected to the 18th Lok Sabha at the general elections of 2024 submitted by the Election Commission of India.
संविधान की किताब को लेकर इंडिया गठबंधन के तमाम सांसद प्रदर्शन कर रहे हैं। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, एक तरफ सत्र की शुरुआत हो चुकी है, पहला सत्र का पहला दिन, तो एक तरफ सत्र है, सत्र का आगाज हो रहा है, दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इंडिया गठबंधन के तमाम सांसद प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
Sir, I lay on the table a list, Hindi and English version, containing the names of members elected to the 18th Lok Sabha at the general elections of 2024 submitted by the Election Commission of India.
हाथों में संविधान की वही किताब है जिस किताब को लेकर राहुल गांधी ने चुनाव में प्रचार किया और वही किताब अब सभी सांसदों के हाथ में नजर आ रहा है। Congress के तमाम सांसद इसमें दिख रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, सोनिया गांधी हैं। अमृत की तरफ रुख करते हैं, अमृत हमारे साथ लगातार बने हुए हैं दिल्ली से। अमृत, इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन दिख रहा है, अंदर सत्र की शुरुआत भी हो चुकी है, इस प्रदर्शन के पीछे क्या संदेश देना चाह रहा है इंडिया गठबंधन देश में?
I have to inform the House that the Honorable President has nominated the following members as members of the Finance Commission. Shri Suresh.
जी देखिए, इससे पहले ही विपक्ष ने पूरी तरह से अपनी तैयारी को जगजाहिर कर दिया था कि किस तरह से वो इस बार संसद सत्र को टैकल करने जा रहे हैं। पिछले 10 सालों से जिस तरह से विपक्ष एक खामोशी अख्तियार किए हुए था, अब वो कहीं ना कहीं एक तरह से जब उसकी शक्ति मजबूत हुई है, एकजुटता आई है, तब वो कहीं ना कहीं सरकार पे भारी पड़ने की कोशिश करती हुई दिखाई दे रही है। आप देखेंगे कि जो, जो आज जो तय हुआ था कार्यक्रम, जिसमें ये था कि गेट नंबर 2 से वो सभी विपक्षी दल एक साथ मिल करके हाथ में संविधान लेकर के सदन के तक जाएंगे, इसका एक बहुत बड़ा सिंबॉलिक जो है एक मैसेज देने की कोशिश है, क्योंकि राहुल गांधी और तमाम विपक्ष खास तौर पे देखा जाए तो संविधान और दलित के मुद्दे पे चुनाव लड़ा और पूरी तरह से इस मुहिम में कहीं ना कहीं वो सफल होता हुआ भी दिखाई दिया और उसी का मुजाहिरा संसद परिसर में भी देखने को मिल रहा है।
अमृत, लेकिन सवाल इस बात को लेकर है कि उसी संविधान में तय शक्ति के अनुसार और जो नियम है उसके अनुसार संसद का सत्र शुरू हो गया है, तो वो संविधान के नियमों को तो माना नहीं जा रहा है, संविधान को आधार बनाकर विरोध किया जा रहा है, यह भी पूरा देश देख रहा है।
हालांकि सरकार की तरफ से कोशिश है।
जी बिल्कुल, राजनीति जो होती है वो राजनीति कई स्तर पे होती है, उसके कई लेयर होते हैं, छिपे हुए लेयर्स होते हैं। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने, देखेंगे थोड़ा सा मैं पीछे ले जाना चाहूँगा, जिस तरह से अब की बार 400 पार कहा था तो उसको टैकल करने के लिए जो है विपक्षी दलों ने संविधान को लेकर के आगे कि देखिए संविधान बलेंगे, बदलने जा रहे हैं, और जैसे ही एहसास हुआ सत्ता पक्ष को कि ये बैकफुट मतलब हमारे लिए बैकलैश होने जा रहा है, तो वो अब बैकफुट पे आ गए। वो वही चीज़ जो है अब उस चीज़ की कहा जा रहा है कि वो स्वाद जो है विपक्ष को लग चुका है, वो उन्हें मिल चुका है कि किले को तोड़ने का रास्ता कहां से है, कहां से ब्रिक जो है कमजोर है, और उस राजनीति को साधने में राहुल गांधी और उनकी टीम जो है पूरी तरह से जुटी हुई है। और इसको लेकर के विपक्ष ये आश्वस्त है कि यही वो मसला है, जातिगत जनगणना, दलित और संविधान, जहां से सरकार यानी खासतौर पर मोदी सरकार को कहीं ना कहीं झुकाया जा सकता है, कमजोर किया जा सकता है। और इसी आ, सोच और इसी मध्य स्ट्रैटेजी के जरिए विपक्ष जो है लगातार वो अब अटैक कर रहा है। और ये पहले दिन से उन्होंने एक सूचित कर दिया है कि उनका एजेंडा यहां से किस तरह से रहने वाला है।
अमृत, और एजेंडा साफ है, और चूंकि राजनीति में एजेंडे का बड़ा महत्व होता है कि आप किस एजेंडे पर, किस धरातल पर राजनीति कर रहे हैं।
इसके अलावा पेपर लीक,
प्रोटेम स्पीकर को लेकर के सुरेश Congress के सांसद आगे आते हैं, उन्होंने कहा कि आठवीं बार तो मैं चुना गया हूं, मैं सबसे वरिष्ठ हूं। ये परंपरा जो अब तक रही है कि जो सबसे वरिष्ठ होता है उसको प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है, ये सरकार ने तोड़ दिया है। तो एक वो आधार बना दिया, नेट नीट को लेकर प्रोटेस्ट भी हो रहा है। तो तमाम मुद्दे थे विपक्ष के पास जिसके लेकर आज विपक्ष लामबंद है और वो तस्वीरें दिख रही हैं।
बिल्कुल, प्रोटेम स्पीकर को लेकर के जिस तरह से एक विपक्ष ने अपना पक्ष रखा था, वो देखिए दो चीजें हैं, क्या नियम क्या कहता है और रवायतें क्या कहती हैं। लेकिन विपक्ष यहाँ पर नियम को थोड़ा पीछे रखा और परंपराओं को, ट्रेडिशनल मेथड को आगे रखा, और उनका कहना था कि जो सबसे वरिष्ठ होता है सदन में उसे जो है प्रोटेम स्पीकर बनाया जाए। कोडिकुनल सुरेश को लेकर के ये बात सदन शुरू होने से एक हफ्ता पहले ही कह दी गई थी कि हम चाहते हैं कि वो जो है प्रोटेम स्पीकर बने, लेकिन उसके बाद जो है किरण रिजिजू ने
मैं रोक रहा हूं आपको अमृत, और यहां पर बतौर सांसद बतौर सांसद शपथ शुरू हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आप देख रहे हैं।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बतौर सांसद शपथ ली है, उन्हें सबसे पहले शपथ दिलवाई गई है। संसद की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बतौर सांसद शपथ दिलाई है और यहीं से आगाज शुरू हो चुका है। अब एक एक करके सभी 543 सदस्य शपथ लेंगे। Lok Sabha में सांसदों के शपथ की शुरुआत हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, जो कि वाराणसी से तीसरी बार चुनाव जीत कर आए हैं, वाराणसी से सांसद हैं और उन्होंने शपथ ली है। शपथ लेने के बाद जो रजिस्टर होता है उसमें हस्ताक्षर करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, तीसरी बार सांसद चुने गए हैं वाराणसी से और देश के तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री भी बने हैं और अब बतौर सांसद शपथ लेने के बाद वो यहां पर मौजूद हैं। शपथ उन्होंने ले ली है।
Shri Kodikunnil Suresh,
प्रोटेम स्पीकर शपथ दिला रहे हैं एक एक करके सभी सांसदों को।
Shri T R Baalu,
तो तस्वीरें आपके सामने।
Shri Radha Mohan Singh.
दूसरी तरफ आप देखेंगे विपक्षी गठबंधन के संसद सदस्यों का जो प्रोटेस्ट चल रहा था वो संभवतः शायद खत्म हो गया, क्योंकि सोनिया गांधी जाती हुई दिखी हैं और बाकी सांसद अभी भी हालांकि टिके हुए हैं, हाथ में Constitution की बुक लेके, Constitution को लेकर यानी कि संविधान की प्रति लेकर।
मैं राधा मोहन सिंह जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
और अब
मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
लगातार दिखा रहे हैं, अमृत हमारे साथ बने हुए। पहले आप देखिए कि विपक्षी सांसद क्या कुछ कह रहे हैं, सुनाइए।
Violated, Constitution have been violated by Narendra Modi government. The way the pro tem speaker has been appointed is a clear violation of the constitutional provision and clear violation of the precedences, earlier precedences. There are some other neat issues. These are all the issues are there. They are violating the constitution.
तो विपक्षी सांसदों का कहना है कि Constitution के रूल्स का, नियमों का उल्लंघन किया गया है और नीट और दूसरे अन्य मुद्दे हैं जिसको लेकर अब सांसद इकट्ठा हुए हैं, हाथों में संविधान की प्रति लेकर। अमृत हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। अमृत, दो खबरें हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बतौर सांसद शपथ ली है सबसे पहले Lok Sabha में, और दूसरी तरफ जो विपक्षी सांसद संविधान की प्रति लेकर वहां प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका कहना है कि संविधान का और जो Constitution है उसका नियम नहीं पालन किया गया और इसलिए विरोध किया जा रहा है।
शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा।
तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शपथ ले ली है, बतौर सांसद लखनऊ से चुने गए हैं और अब संसद के सदस्य के तौर पर उन्होंने शपथ ली है। लेकिन अमृत, जिसका जिक्र आप कर रहे थे कि जो आरोप है वो आरोप गंभीर है और उस सबको लेकर लगातार यहां पर विपक्षी सांसद प्रोटेस्ट कर रहे हैं और तस्वीर हम आपको लगातार दिखा रहे हैं विपक्षी सांसदों की, जो कि अभी तक विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और अब कुछ सांसद ऐसे भी हैं जो मत्था टेकते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये लोक लोकतंत्र का वो मंदिर है जिस मंदिर में प्रवेश के लिए जनता के आशीर्वाद की जरूरत होती है और इस मंदिर का भगवान भी जनता को माना जाता है। जब सांसद Lok Sabha के अंदर दाखिल हो रहे थे उस वक्त की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। कुछ सांसद यहां पर नतमस्तक लोकतंत्र के इस मंदिर की चौखट पर, और वो तस्वीर भी आप देखिए, ये खास होती है तस्वीरें। और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं लगातार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह अब शपथ लेने जा रहे हैं। गांधीनगर से इस बार फिर से चुनाव जीते हैं, सांसद बने हैं और बतौर सांसद शपथ उनकी।
अमित अनिल चंद्र शाह, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
तो अमित शाह ने बतौर सांसद शपथ ले ली है। तो आज दिन भर आप देखेंगे कि संसद में सांसदों के शपथ का कार्यक्रम चलेगा, क्योंकि एक एक करके सभी सांसदों को बुलाया जाएगा और वो सांसद पद की शपथ लेंगे। गृह मंत्री अमित शाह ने शपथ ले ली और राहुल गांधी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जब वो संसद भवन में दाखिल हुए थे और राहुल गांधी भी यहां पर पहुंच चुके हैं। सोनिया गांधी नजर आ रही थी, अखिलेश यादव नजर आ रहे हैं आपको, अखिलेश यादव भी पहुंच गए हैं। और इस बार समाजवादी पार्टी की जीत जबरदस्त हुई है उत्तर प्रदेश में। सैंतीस सांसद समाजवादी पार्टी के चुने गए हैं, लिहाजा अखिलेश का कॉन्फिडेंस हाई है, जोश हाई है और संसद की दहलीज पर कदम रखते हुए अखिलेश यादव एक बार फिर से और 18वीं Lok Sabha के पहले सत्र का पहला दिन आज सभी सांसद आपको शपथ लेते हुए नजर आएंगे। लेकिन उससे पहले आपने देखा कि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति से लेकर और दूसरे मुद्दों को लेकर तमाम विपक्षी सांसदों ने प्रोटेस्ट किया। नितिन गडकरी पहुंच रहे हैं शपथ लेने के लिए। सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी अपने काम के लिए बहुत ज़्यादा चर्चा में रहते हैं और ऐतिहासिक काम भी पिछले वर्ष, पिछले पाँच सालों में देखने को मिला है, उससे पहले भी पाँच सालों में, और अब शपथ ले रहे हैं नागपुर से सांसद हैं।
नितिन जयराम गडकरी, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा।
तस्वीरें लगातार सामने आ रही है। ये संसद भवन के अंदर की तस्वीर है जहां पर एक एक करके सांसद पद की शपथ ली जा रही है और आज सभी सांसदों को शपथ दिलाई जाएगी। आज से इसकी शुरुआत हुई है। प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब जो कि इस समय पीठासीन हैं और शपथ वो दिला रहे हैं सभी नए सांसदों को। तो दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, एक संसद भवन के अंदर की, एक संसद भवन के बाहर की। दोनों तस्वीर खास इसलिए है क्योंकि अभी भी सांसदों के वहां पर पहुंचने का सिलसिला जारी है और कुछ सांसद वहां पर पहुंच रहे हैं। और आप तस्वीर शिवराज सिंह चौहान, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में केंद्रीय मंत्री,
मैं शिवराज सिंह चौहान, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंड अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
तो विदिशा से सांसद चुने गए शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बतौर सांसद पद की शपथ ले ली है। और शिवराज सिंह चौहान ने सांसद पद की शपथ लेने के बाद अब वो हस्ताक्षर भी करेंगे उस रजिस्टर में जहां पर सभी सांसद हस्ताक्षर कर रहे हैं। तो संसद भवन के अंदर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर सांसद शपथ ले रहे हैं। आज ऐतिहासिक दिन है और खास बात यह है कि विपक्षी दलों के द्वारा जैसा कि माना जा रहा था कि विरोध प्रदर्शन किया जाएगा, वैसा ही हुआ है। अमृत हमारे साथ लगातार बने हुए। अमृत, अभी क्या सूरत हाल है संसद भवन के बाहर की, क्योंकि अंदर तो सांसद शपथ ले रहे हैं, बाहर क्या हो रहा है? अमृत, आपको आवाज आ रही है? अमृत के साथ दोबारा कोशिश करेंगे बात करने की। और मनोहर लाल खट्टर पहुंच रहे हैं सांसद पद की शपथ लेने के लिए, करनाल से सांसद हैं। अमृत हमारे साथ जुड़ गए हैं एक बार फिर से। अमृत, बताइए सूरत हाल क्या है संसद भवन के बाहर का, क्योंकि अंदर तो शपथ चल रही है शांति से।
जी देखिए, संसद भवन के जो बाहर है वो सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह से चाक चौबंद है और यहाँ पे विपक्षी दलों का जो है सुबह सुबह ही जमावड़ा हुआ था और जबकि मार्च निकालना था उनको, पैदल यात्रा करनी थी संसद परिसर से लेकर के सदन के भीतर तक, और तमाम विपक्षी दल जो है वो एकजुट होकर के अंदर की तरफ मार्च करते हुए जाते हुए दिखाई दिए। अभी जो है सुरक्षा का जो है तेहरा जो है यहाँ पे बंदोबस्त किया गया है और तमाम जो है एजेंसियाँ यहाँ पे चाक चौबंद है, लेकिन भीतर और बाहर की तरफ जो है कुछ एक यूथ विंग है जो Congress का, जो यूथ Congress दफ्तर से यहाँ तक मार्च करने की कोशिश में है, लेकिन कई जगहों पे बैरिकेटिंग की गई है ताकि जो है वो एक डिसरप्शन ना हो, कोई यहाँ पे दखल ना हो, और इसकी पूरी तरह से जो है तैयारी की गई। हालाँकि विरोध प्रदर्शन और मार्च को लेकर के विपक्षी धड़ा पूरी तरह से तैयार है। सदन के भीतर हम देख रहे थे परिसर में किस तरह से विरोध प्रदर्शन दिखाई दे रहा था, उसी तरह का बाहर भी है, लेकिन यहाँ पे त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था है जिसके चलते भीतर तक आने की मनाही है। जो वही लोग जिनको इजाज़त है, जिनके पास पासेज हैं, मीडिया कर्मी हैं, उनको जाने की इजाज़त हो रही है, बाकी लोगों को नहीं हो रही है। तो इस तरह का जो बाहरी व्यवस्था जो है ऐसा बनाया गया है ताकि जो है जो सुचारू रूप से सत्र चलना है वो चलाया जाए और जो सुरक्षा व्यवस्था है उसको मेंटेन किया जाए।
जी, और बिल्कुल सुरक्षा व्यवस्था भी मजबूत रहनी भी चाहिए, क्योंकि हमने देखा था जब नई संसद का उद्घाटन हुआ था उस वक्त कुछ ऐसी स्थितियाँ ज़रूर बनी थी जिस पर इस मुद्दे को लेकर सवाल भी उठा था, लेकिन अब और ज़्यादा व्यवस्था को कड़ी कर दिया गया है अमृत। लेकिन हम तस्वीर देख रहे हैं कि एक तरफ अभी अमूमन हम जो तस्वीर देख पा रहे हैं कि जो संसद में सांसद बैठे हुए हैं वो एनडीए घटक दलों के बैठे हुए हैं, विपक्षी सांसद नजर नहीं आ रहे हैं। संभवतः कुछ देर बाद पहुंचेंगे जब उन्हें शपथ लेनी होगी, ऐसा कुछ है?
जी बिल्कुल बिल्कुल। आज जो है 280 जो है सांसद शपथ लेंगे, 280, और बाकी के सांसद कल लेंगे, जिनमें राहुल गांधी भी कल कल जो है वो शपथ लेने वाले हैं। अभी जो है वो प्रक्रिया चल रही है संसद भवन के परिसर में जो है वो विरोध मार्च का। तो हम अभी संसद परिसर से जो कि गेट नंबर दो उसके सीधे बाहर हैं और यहाँ के भीतर जो है जो सांसद हैं वो भीतर गए हुए हैं और वहाँ जा कर के वो जो है मार्च निकाल रहे हैं और अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं।
जी।
अब जैसे ही उनके शपथ का टाइम आएगा वो अंदर चले जाएंगे और अपनी शपथ लेंगे, लेकिन आज दो सौ अस्सी ही सांसद शपथ लेंगे और बाकी के जो है वो आ, कल जो है उनके शपथ लेने का टाइम है। लेकिन ये विपक्ष भी ये बात माना जाएगा, विपक्षी नेताओं से भी हमारी कुछ बात हो रही थी, उनका ये कहना था कि जो 10 साल का टाइम था वो अलग था, अब जो है वो समय कुछ अलग है। इस बार वो प्रचंड तरीके से पूरे कॉन्फिडेंस के साथ मुद्दों को उठाएंगे और सरकार को हर मोर्चे पे घेरने की कोशिश करेंगे, जो कि लोकतंत्र की एक बड़ी प्रतिबद्धता है, उसको पूरी तरह से निभाएंगे।
अरे पूछ पूछो।
यानी कि यानी कि अब मान के चलिए कि सदन में जो पहले हम देखते थे कि कभी मुलायम सिंह यादव, लालू यादव, शरद यादव, अटल बिहारी वाजपेयी, आडवाणी, ये सब होते थे, उसी तरह का खाका अभी देखने को मिलेगा।
जी। जी। बिल्कुल अमृत, ये वो बड़े चेहरे जो दिखाई देते थे, वक्त की तासीर यही है और इस तासीर को समझने के लिए ही पूरा वक्त निकल जाता है, जीवन खर्च हो जाता है, क्योंकि इसमें नई चीज़ जुड़ती जाती है और पुरानी चीज़ हटती जाती है वक्त के साथ। लेकिन आज जब 18वीं लोकसभा का पहला सत्र है, यानी कि लोकसभा भी अपने आप में वयस्क हो चुकी है, तो ये खास हो जाता है। और ख़ास बात इसमें यह आती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब संसद भवन में पहुंचे थे, मीडिया से मुखातिब हुए, तो उन्होंने 18वीं लोकसभा को लेकर विशेष बात कही थी। सुन लेते अमृत।
हमारे यहाँ 18 अंक का बहुत सात्विक मूल्य है। गीता के भी 18 अध्याय है। कर्म, कर्तव्य और करुणा का संदेश हमें वहां से मिलता है। हमारे यहाँ पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी 18 है। 18 का मूलांक 9 है।
तो सुना आपने किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 अंक पर जोर देते हुए इसके कितनी महत्ता है, कितना खास है, इस पर बता रहे थे। और लगातार हम संसद भवन की तस्वीर दिखा रहे हैं, एक बार फिर से उन तस्वीरों की तरफ रुख करना चाहेंगे, क्योंकि आपको ये देखना चाहिए पीयूष गोयल बतौर सांसद शपथ ले चुके हैं और मुंबई से इस बार पहली बार लोकसभा सदस्य बने। इससे पहले राज्यसभा सदस्य चुनते आए हैं 2010 से, और मंत्री भी हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, और अब हस्ताक्षर करते हुए अमृत हमारे साथ लगातार बने हुए थे। अमृत, जिस अठारह अठारह अंक को पीएम मोदी ने संबोधित किया वो खास था, और एक तस्वीर हम दिखाना चाहेंगे। अमृत, आपसे सवाल हम पूछेंगे, ये तस्वीर एक बार फिर से ब्रीफ कर देते हैं, क्योंकि सोनिया गांधी जो उस वक्त मौजूद थी, मल्लिकार्जुन खरगे, तमाम जो उस विपक्षी सांसद थे, हाथों में संविधान की प्रति लेकर विरोध कर रहे थे। अमृत, सवाल मैं आपसे पूछ रहा था कि 18 अंक बेहद खास है और उसी 18 अंक को लेकर पीएम मोदी ने बात भी कही और इसी से शुरुआत हुई है आज।
आ, बिल्कुल, देखिए प्रधानमंत्री मोदी कहीं ना कहीं चूंकि जो देश है और जो हमारा एक सांस्कृतिक जो एक पहचान रही है, उसी सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को भी उन्होंने यहाँ से इनरोपिन करने की कोशिश की और उन्होंने बताया कि जो है खासतौर पे 18 का योग क्या है, उसका मूलांक क्या है, उसका अस्तित्व क्या है, उसकी जो है एक समझ क्या है, वो राष्ट्र को समझाने की कोशिश की है। इस दौरान उन्होंने एक और बात भी कही, आपने भी ध्यान दिया होगा, उन्होंने साथ ही साथ विपक्ष को जो अभी आपने जिक्र कर रहे थे कि वो संविधान की कॉपियां लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं, इसकी खबर उनको भी रहती है। उन्होंने भी देखा कि किस तरह से विपक्ष अपने आप को माहौल अपना टाइट कर रहा है। वहाँ यहाँ से उन्होंने धाराशाही करने की भी कोशिश की और कहा कि एक समय में इमरजेंसी लागू हुई थी और किस तरह से संविधान की धज्जियां उड़ाई गई थी, यह देश ने भी देखा है।
हम्म
यानी कि कहीं ना कहीं जिसका हम लोग जिक्र कर रहे थे कि सदन के भीतर या सदन के बाहर हो, इस बार टकराव बड़ा मजेदार। बतौर राजनीतिक जिज्ञासु होने के नाते अगर अब देखा जाए तो ये पूरी तरह से टकराव जो है बड़ा ही बराबरी का देखने को मिलेगा, चाहे वो डिबेट के स्तर पे हो, चाहे मुद्दों के घेरने के स्तर पे हो।
जी जी अमृत, ये तो मुकाबला तो अब तय माना ही जा रहा है और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा था कि स्थिति ऐसी होनी चाहिए कि मुकाबला कड़ा होना चाहिए, विपक्ष के तौर पर सार्थक चर्चा होनी चाहिए। लेकिन जिसका जिक्र अमृत ने किया कि इमरजेंसी का जिक्र प्रधानमंत्री मोदी ने किया, कल इमरजेंसी का वो दिन है 25 जून, जो इस देश में काले धब्बे के तौर पर याद किया जाता है। पीएम मोदी ने भी इसी बात को दोहराया है। क्या कुछ कहा इमरजेंसी को लेकर, सुनिए।
इमरजेंसी के ये 50 साल इस संकल्प के हैं कि हम गौरव के साथ हमारे संविधान की रक्षा करते हुए, भारत के लोकतंत्र, लोकतांत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देशवासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो 50 साल पहले की गई थी और लोकतंत्र पे काला धब्बा लगा दिया गया था।